स्वागत है आप सभी का GS Magnet के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो आज के इस सेशन के माध्यम से हम लोग बिहार पुलिस के लिए जो सिलेक्टेड प्रैक्टिस सेट है ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी और रोशन आनंद सर का, तो हम लोग 16 प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कर लिए हैं, ठीक है। अभी हम लोग इस क्लास के माध्यम से टेस्ट नंबर 17 के 100 जो प्रश्न है, 100 प्रश्न को हम लोग सॉल्व करेंगे। और यह जो टेस्ट है आपका न्यू पैटर्न पे आधारित टेस्ट है, ठीक है। और कल जो आपको डिस्कशन हम इस प्रैक्टिस सेट का नहीं करवाए थे, अभी जो 1275 पोस्ट बिहार दरोगा का फाइनल रिजल्ट आया है, जो ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी से जो सफल सिलेक्टेड जो स्टूडेंट है 300 प्लस दरोगा इस बार ज्ञान बिंदु से बने हैं, ठीक है। तो कल सम्मानित समारोह रखा गया था, ठीक है, इसी को लेकर के बिजी थे थोड़ा सा, तो आपको डिस्कशन नहीं दे पाए थे, ठीक है। तो आइए आज के इस डिस्कशन क्लास के माध्यम से हम लोग प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। प्रश्नों को सॉल्व करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, जरूर आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल वाले बेल घंटी को भी प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है, ताकि बिहार पुलिस के लिए जो ये सिलेक्टेड प्रैक्टिस जो सेट है, जिससे सीधा आपके बिहार पुलिस में प्रश्न छपेंगे, आपसे कोई भी सेट छूटेगा नहीं, ठीक है। और शुरू में ही आप लोग सेशन को जरूर लाइक और शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज के प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। उम्मीद करते हैं आप सभी भी इस प्रश्न को बना ही लिए होंगे, ठीक है। आज के प्रैक्टिस सेट का पहला प्रश्न आपके सामने है। प्रश्न पूछा गया है आप सभी से, बाल गंगाधर तिलक को किसने अशांति का जनक कहा? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके बिहार पुलिस में पूछा भी जा चुका है, ध्यान रखिएगा। जो लोग भी ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं वैलेंटाइन सेरोल, बिल्कुल आपके ऑप्शन सी हो जाएगा पहले नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। देखिए बाल गंगाधर तिलक से काफी इंपॉर्टेंट और भी प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे आपसे पूछे गणपति महोत्सव की शुरुआत कब किया गया, तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा अठारह सौ तिरानवे में किया गया था, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहीं पर पूछ ले शिवाजी महोत्सव की शुरुआत कब हुआ था, तो अठारह सौ छियानवे में हुआ था, इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। एक और प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट आपसे पूछा जाता है कि गीता रहस्य पुस्तक के रचनाकार कौन है, तो ध्यान रखिएगा बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। और भी एक पॉइंट आप लोग यहां से ध्यान रखिएगा कि इनकी मृत्यु एक अगस्त, एक अगस्त 1920 को हुआ था। और आप याद कीजिए 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन गांधी जी के नेतृत्व में शुरू हुआ था। तो आंदोलन शुरू जिस दिन हुआ था उसी दिन बाल गंगाधर तिलक का मृत्यु हो गया था, इस बात को ध्यान रखिएगा। यहीं पर ध्यान रखिएगा गांधी जी के साथ साथ शौकत अली नामक मुसलमान ने बाल गंगाधर तिलक के अर्थी को कंधा दिए थे। ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया है दो number, world wildlife fund यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का प्रतीक कौन सा जानवर है? तो देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की अगर स्थापना देखा जाए तो 1961 में हुआ था, इस बात को ध्यान रखिएगा। और इसका प्रतीक जानवर आपसे पूछा गया है तो ऑप्शन बी को ध्यान रखिएगा, joint panda. Option number B में दिया गया है दो नंबर प्रश्न का सही जवाब। तीसरा नंबर प्रश्न है, संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक यानी कि संरक्षक कौन है? तो मूल अधिकारों के संरक्षक को अगर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, यानी कि तीन नंबर प्रश्न के लिए सर्वोच्च न्यायालय। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर। चलिए आगे देखिए, अगला प्रश्न है आपका फोर नंबर, पुरुष में मरकरी के विषाक्तन से कौन सा रोग होता है? यानी कि पारा से कौन सा रोग होता है, इस बात को आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी को मिनी माता रोग होता है। कौन सा रोग होता है? मिनी माता रोग होता है। और 1956 ईस्वी में ध्यान रखिएगा जापान के मिनी माता शहर में इस रोग का यानी कि यह रोग पाया गया था, इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है, और यह जो मिनी माता रोग है ना, ध्यान रखिएगा आंत को प्रभावित करता है, साथ ही साथ तंत्रिका तंत्र को भी प्रभावित करता है, इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। पांचवा नंबर प्रश्न है, बंद अर्थव्यवस्था होती है। तो बंद अर्थव्यवस्था की बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग ऑप्शन नंबर यानी कि बी को, जो अन्य देशों के साथ व्यापार नहीं करती, ऑप्शन बी हो जाएगा पांच का सही जवाब। क्लियर। आगे देखिए छठवां नंबर प्रश्न मिलाइए, नीचे चार वाक्यों में तीन त्रुटिपूर्ण है, त्रुटि रहित वाक्य छांटकर उसे चिन्हित करें। मतलब किस वाक्य में किसी भी तरह का त्रुटि नहीं है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा जब तक मैं न आऊं तब तक तुम पढ़ते रहना, यही सही वाक्य है, आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। चलिए आगे देखिए सातवां नंबर प्रश्न है, नीचे दिए गए मुहावरे के सही अर्थ का चयन कीजिए। मुंह से फूल झड़ना का सही अर्थ क्या हो जाएगा, मुहावरा आपसे पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा मीठा बोलना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मीठा बोलना, ऑप्शन नंबर सी आपके सात नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए आठ नंबर, सियाचिन हिमनद स्थित है, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर एक सॉरी सी को काराकोरम श्रेणी में। क्लियर, काराकोरम श्रेणी ऑप्शन नंबर सी आपके आठ नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और यहीं पर ध्यान रखिएगा काराकोरम श्रेणी जो है ट्रांस हिमालय के उत्तरी भाग में स्थित है, इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए नौवां नंबर प्रश्न है, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या है? तो विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक आपका वोल्ट हो जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। सॉरी, विभवांतर का वोल्ट हो जाएगा, विद्युत शक्ति का वाट हो जाएगा, ठीक है, और कूलम्ब आवेश का मात्रक हो जाएगा, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। तो नौ का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा। क्लियर। दसवां नंबर प्रश्न है, पेनिसिलियम उदाहरण है।
तो पेनिसिलियम की अगर मैं बात करूं तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग 10 नंबर प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा कवक के, ठीक है, कवक यानी कि 10 का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। और यहीं पर ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि पेनिसिलिन की खोज ध्यान रखिएगा 1927 में यानी कि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था, इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। क्लियर। चलिए आगे देखिए, अगला प्रश्न है 11 नंबर, अब्दुल रजक विजयनगर आया था। तो ध्यान रखिएगा देवराज द्वितीय के शासनकाल में विजयनगर आया था और इनका शासनकाल 1422 से लेकर के 46 तक, ठीक है। अगर आपसे पूछे इटली यात्री निकोलो दी कांटी किसके शासनकाल में भारत आया था, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए देवराज प्रथम के शासनकाल में आया था भारत, ठीक है। और यह प्रश्न आपके बिहार पुलिस का जिस दिन एग्जाम कैंसिल हुआ था पूछा गया था, यह प्रश्न ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा 11 नंबर प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न है 12 नंबर, निम्नलिखित में से अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कौन सी है? तो अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा की अगर मैं बात करूं तो ध्यान रखिएगा 180 डिग्री देशांतर, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी आपके 12 नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए 13 नंबर, हल्दी के पौधे का खाने लायक हिस्सा कौन सा होता है? तो ऑप्शन बी लगा है प्रकंद, बिल्कुल आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए 14 नंबर प्रश्न है, हिंदी साहित्य में सबसे पहले किसे सर्वप्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया यानी कि मिला? तो ध्यान रखिएगा सुमित्रानंद पंत को यह पुरस्कार मिला था, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग। और सुमित्रानंद पंत को 1968 में यह पुरस्कार मिला था। इनकी एक प्रसिद्ध रचना है चिदम्बरा के लिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा चिदम्बरा के लिए। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 14 नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। आगे देखिए 15 नंबर प्रश्न है, प्रोड्यूसर गैस मिश्रण है। तो प्रोड्यूसर गैस की अगर मैं बात करूं तो ध्यान रखिएगा कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन गैस का मिश्रण होता है, ठीक है, जिसमें नाइट्रोजन जो होता है ध्यान रखिएगा 70% होता है और कार्बन मोनोऑक्साइड जो होता है ध्यान रखिएगा 25% होता है और कार्बन डाइऑक्साइड सी टू जो होता है ध्यान रखिएगा 4% होता है। क्लियर। तो ऑप्शन डी हो जाएगा 15 नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। आगे देखिए 16 नंबर प्रश्न है, प्रकृति में पानी का सबसे शुद्धतम रूप क्या है? तो वर्षा होता है, वर्षा का पानी होता है, ध्यान रखिएगा, जिसका पीएच मान 7 होता है। क्लियर। तो ऑप्शन नंबर ए में आपके 16 नंबर प्रश्न का सही जवाब दिया गया, ठीक है। आगे देखिए 17 नंबर प्रश्न है, गुरु गोविंद सिंह की शिक्षा कहाँ हुई और उन्होंने पारसियन कहाँ से सीखी? तो शिक्षा जो हुआ था पटना में हुआ था, इस बात को ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी आपके 17 नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। आगे देखिए 18 नंबर प्रश्न है, choose the antonym of the word.
वर्ड आपको दिया गया है, देखिए वर्ड को, स्ट्राचिम आपसे पूछा गया है वर्ड देकर के, इसका साइनोनी सॉरी एंटोनियम आपसे पूछा गया है। इसका हिंदी रूप होता है यानी कि अर्थ होता है, ध्यान रखिएगा चाल, और इसका एंटोनियम जो हो जाएगा ध्यान रखिएगा आप सभी लोग 18 नंबर प्रश्न के लिए, यानी कि फ्रैंकनेस हो जाएगा, यानी कि बाध्यता, ठीक है। तो ऑप्शन ए होगा 18 नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। 19 नंबर प्रश्न को आप सभी लोग एक बार पढ़ लीजिए, और जिनको भी pdf मिला था वो तो अच्छे तरीका से पढ़ ही लिए होंगे। ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी अगर लगा है 19 नंबर प्रश्न के लिए, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। 20 नंबर प्रश्न है, वंदे मातरम का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया? तो वंदे मातरम का अंग्रेजी में अनुवाद आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि अरविंद घोष ने किया था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, 20 का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। 21 नंबर प्रश्न है, सिंधु नदी का उद्गम होता है। तो सिंधु नदी के अगर उद्गम सॉरी उद्गम का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा कैलाश पर्वतमाला से होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा, बिल्कुल आपके 21 नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। आगे देखिए, ओटेक का पूरा रूप क्या होता है? तो ओटेक के अगर पूरे रूप का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि ओसल थर्मल एजेंसी कन्वर्सन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी में देखिए दिया गया है विस्तृत रूप इसका, तो डी होगा 22 नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। अगला प्रश्न है, बिहार पुलिस में पूछा भी जा चुका है, तारों को जोड़ने की प्रक्रिया का यानी कि क्या कहलाती है? तो तारों के जोड़ने की प्रक्रिया को संयोजन कहते हैं, ध्यान रखिएगा 23 नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा। और बैंकिंग सोडा का रासायनिक नाम पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा N A H C O three यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट, जो आपके ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, 24 नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब, ठीक है। आगे देखिए ट्वेल्थ लेवल के मैथ एक से दो डाल दिए गए हैं आपके इस प्रैक्टिस सेट में। सोल्यूशन आप लोग देख लीजिएगा, आपको टेलीग्राम पर उपलब्ध करवा दिया जाएगा। अगर 25 के लिए सही जवाब आप सभी लोग ऑप्शन नंबर यानी कि सी लगा है तो बिल्कुल आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा पाई ए बी वर्ग इकाई, क्लियर। और 26 नंबर जो प्रश्न है देख लीजिए, इस प्रश्न के लिए सही जवाब जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है, X I plus Y J plus Z K, clear. तो ऑप्शन सी हो जाएगा 26 नंबर प्रश्न का सही जवाब। सदिश से यह प्रश्न है, इस बात को ध्यान रखिएगा, यानी कि ट्वेल्थ से, ठीक है, ट्वेल्थ। चलिए आगे देखिए, प्रश्न है 27 नंबर, कॉपर्स लूटियम क्या संस्रावित करता है? बताइए क्या स्रावित करता है? तो ध्यान रखिएगा 27 के लिए सही जवाब ऑप्शन ए प्रोजेस्ट्रोन को स्रावित करता है, ऑप्शन नंबर ए आपके 27 का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। 28 नंबर प्रश्न है, किसान क्रेडिट कार्ड योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? तो किसान क्रेडिट कार्ड योजना को देखा जाए तो उन्नीस में शुरू किया गया था। बिहार पुलिस और बिहार दरोगा में पूछा गया प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन सी में आपके 28 का सही जवाब दिया गया, ठीक है। 29 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा गुण गलत है? तो कौन सा गुण गलत है, बाकी सभी सही दिए गए हैं, आपसे प्रश्न पूछा गया है। देखिए आइसोबार दाब को मापा जाता है, आइसोहेल सूर्य प्रकाश को, आइसोथर्म तापमान को। बाकी बात किया जाए हाई यानी कि हाइग्रोमीटर से क्या आर्द्रता को मापा जाता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। गलत दिया गया है ऑप्शन नंबर ए, उनतीस का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। अगर हाइग्रोफाइट भी अगर दिखे कहीं ऑप्शन में हाइग्रोफाइट, तो आर्द्रता का ही माप किया जाता है, ध्यान रखिएगा। तीस नंबर प्रश्न है, एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है? तो यह जो इंटरनेशनल हो जाएगा, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि यह पर्यावरण संगठ संरक्षण संगठन हो जाएगा, ऑप्शन सी ध्यान रखिएगा। एमनेस्टी का संबंध किससे हो जाएगा? पर्यावरण संरक्षण संगठन से। ऑप्शन सी आपके तीस का सही जवाब होगा। आगे देखिए, इनमें से किसने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया? देखिए 1931 में गए थे ना गांधी जी भाग लेने के लिए द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में लंदन, तो किसने नहीं लिया था यह प्रश्न आपसे पूछा गया है। तो ऑप्शन डी को ध्यान रखिएगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने नहीं लिया था, ठीक है। चलिए आगे देखिए, बत्तीस नंबर प्रश्न है, यदि विक्रय मूल्य अस्सी रुपया है तथा लाभ बीस प्रतिशत है तो क्रय मूल्य। देखिए लाभ दिया है आपको कितना, यानी कि 20 परसेंट, तो 20 को आप फ्रैक्शन में तोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, वन बटा यानी कि 20 बटा हंड्रेड, जीरो से जीरो और दो से पांच बार में कटेगा, तो फ्रैक्शन वैल्यू आ जाएगा पाँच। मान लीजिए वह उसका यानी कि पाँच रुपया कॉस्ट है तो उसको बेच करके एक रुपया लाभ कमा रहा है, यानी कि छः रुपया में बेच रहा है, ठीक है। अब छः रुपये में ना बेच करके यह चौरासी रुपया में बेच रहा है, कितना बेच रहा है, चौरासी रुपया में, तो चौरासी जो है छः से कितना गुना है, तो ध्यान रखिएगा यानी कि चौदह गुना है, और चौदह में पाँच से गुणा कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, चौदह पच्चीस सत्तर, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा बत्तीस नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। तैंतीस नंबर प्रश्न भी मैथ का दिया गया है, ठीक है। आप लोग एक बार डिस्कशन को देख लीजिएगा, एग्जाम से पहले जरूर मैं मैथ का एक मैराथन लेकर के आऊंगा। इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए ग्यारह आएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे देखिए, ताप विद्युत परियोजनाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सही है, सही कौन सा है यह प्रश्न आपसे पूछा गया है। देखिए कवास जो है गुजरात में है, इस बात को ध्यान रखिएगा, यही मेल सही है, बाकी सभी गलत दिए गए हैं, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। पैंतीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी मध्य समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है? तो समवर्ती सूची वैसी सूची जिस पे राज्य का विधानमंडल भी कानून बनाए और केंद्र के संसद भी कानून बनाए, मतलब संसद भी कानून बनाता है। तो कौन समवर्ती सूची में शामिल है? देखिए स्थानीय स्वशासन जानते हैं कि राज्य सूची में शामिल है। नागरिकता देखिएगा अंतर राष्ट्रीय नदियां देखिएगा तो ये सभी किसमें, संघ सूची में हो जाएगा, ठीक है। लेकिन वही बात किया जाए मजदूर संघ का तो समवर्ती सूची का विषय हो जाएगा, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी आपके 35 का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। 36 नंबर प्रश्न है, लाइपेज द्वारा वसा के जलीय अपघटन पर मिलता है। तो देखिए यह जो मिलता है ना, यानी कि वासीय अम्ल और ग्लास रोल, ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा 36 नंबर प्रश्न के लिए, क्लियर। चलिए आगे देखिए 37 नंबर जो प्रश्न है आपका काफी इंपॉर्टेंट है, एक तरफ सूची वन दिया गया है, एक तरफ सूची दो दिया गया, ठीक है, और आपको मेल करना है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। और ऑप्शन जब आप देखिएगा तो ऑप्शन आपके सामने दिख जाएगा यहाँ पर, लेकिन आइए हम लोग सबसे पहले इसको मेल कर लेते हैं, क्लियर। चलिए देखिए यहाँ पर अगर बात किया जाए सूची वन में उरोस्थि का, तो इसका संबंध हो जाएगा चार से, यानी कि स्टर्न से हो जाएगा, क्लियर। जत्रुक का अगर मैं बात करूं तो ध्यान रखिएगा क्लेविकल से हो जाएगा, यानी कि बी का मेल हो जाएगा एक से। जानु फलक का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा प्लेटेला से हो जाएगा, यानी कि सी का मेल दो से, और स्कंद फलक का बात किया जाए तो एस्केपुला से हो जाएगा, यानी कि डी का मेल तीन से, ठीक है। अब आप ऑप्शन को देख लीजिए कि क्या मेल आपको सही लग रहा है चारों ऑप्शन में। तो जब आप ऑप्शन नंबर डी को देखिएगा यहाँ पर, तो देखिए दिया गया है ए का मेल चार से, बी का एक से, तीन का सॉरी सी का दो से और डी का तीन से, तो ऑप्शन डी आपके बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखिए कर्क रेखा निम्नलिखित नहीं गुजरती है, कर्क रेखा किस देश से नहीं गुजरती है बताइए। अड़तीस का सही जवाब क्या हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा कर्क रेखा की अगर मैं बात करूं तो अड़तीस का सही जवाब ध्यान रखिएगा ईरान से नहीं गुजरती है, बाकी मिस्र, भारत और म्यांमार से गुजरती है, नहीं पूछा गया है, सी में आपके ईरान से हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। इंग्लिश आपसे पूछा गया है, देखिए यहाँ पर काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न भी जितना भी इस सेट में आपको मिलेगा, इंग्लिश का इस सेट में प्रीवियस ईयर प्रश्न को ही डाला गया है, जो आपके एग्जाम में आने की काफी संभावना है। ध्यान रखिएगा उनतालीस का सही जवाब स्टीम हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी को, ठीक है। चलिए चालीस नंबर जो प्रश्न है देखिए, the dresses would be arranged by Anita, बताइए इसमें जो आपका ऑब्जेक्ट का मतलब क्या हो जाएगा। ऑब्जेक्ट आपसे पूछा गया है तो ऑब्जेक्ट की अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा अनीता हो जाएगी ऑब्जेक्ट, ऑप्शन नंबर बी में आपके 40 का सही जवाब दिया गया, ठीक है। आगे देखिए निम्नलिखित में से किस वायसराय को कार्यकाल में भारतीय के राय बहादुर और खान बहादुर उपाधियां प्रदान करना आरंभ हुआ था। तो यह जो उपाधि प्रारंभ करना आरंभ हुआ था ध्यान रखिएगा आप सभी लोग लॉर्ड लिटन के समय में, ऑप्शन नंबर बी को, क्लियर। चलिए आगे देखिए बयालीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसमें लिंग गुणसूत्र नहीं होते हैं। तो लिंग गुणसूत्र किसमें नहीं होते हैं यह प्रश्न आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा आप लोग छिपकली में नहीं होता है, बाकी चीता, बंदर, तितली में होता है। तो डी आपके बयालीस नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तैंतालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है कि गुरुजल क्या है। तो देखिए ऑक्सीजन और हेवी हाइड्रोजन का यानी कि अभिक्रिया है क्या, गुरुजल, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए में आपके तैंतालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब दिया गया है।
आगे देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत देवनागरी लिपि वाली हिंदी को संघ की राज्य भाषा के रूप में स्वीकार किया गया? तो ऑप्शन बी को ध्यान रखिएगा, अनुच्छेद 343, ठीक है। 44 का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे देखिए, अलजाबरा दिया गया है, इससे आपको भाग करना है, भाग कीजिएगा, शेषफल आपका 12 आ जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा 45 का सही जवाब, ठीक है। 46 नंबर प्रश्न आपका एचसीएफ पूछा गया है। देखिए जब आप छियानवे एक सौ बीस का एचसीएफ निकालिएगा तो सो देखिए यहाँ पर 16 आ जाएगा और इन दोनों संख्याओं का अंतर निकालिएगा तो 16 आएगा। क्लियर? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 46 का सही जवाब। इस प्रश्न को आप ऑप्शन से भी कर सकते थे, ठीक है। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से यंत्र का प्रयोग आर्द्रता को मापने के लिए किया जाता है? तो आर्द्रता मापी यंत्र आप लोग ध्यान रखिएगा सैंतालीस नंबर प्रश्न के लिए, जो आपके ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, ठीक है। आगे देखिए, उत्तर कोरिया तथा दक्षिण कोरिया के बीच सीमा रेखा को क्या कहते हैं? तो उत्तर कोरिया तथा दक्षिण कोरिया के बीच सीमा रेखा को ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, अड़तीसवीं समानांतर रेखा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपके 48 नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। उनचास नंबर प्रश्न है, सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा कब आता है? देखिए जब चंद्रमा आता है ना तो ध्यान रखिएगा सूर्य ग्रहण होता है, सूर्य ग्रहण होता है। ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा, सूर्य ग्रहण के समय सूर्य और पृथ्वी के बीच क्या आता है? चंद्रमा आता है, जिससे सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर नहीं पड़ पाता है, ठीक है। आगे देखिए 50 नंबर यानी कि 50वां नंबर प्रश्न है, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? तो बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली जो महिला थी ध्यान रखिएगा यानी कि वहां Prajapati Gautami, option number C में आपके 50 का सही जवाब दिया गया, ठीक है। आगे देखिए इक्यावन नंबर प्रश्न है, निश्चित ताप पर किसी गैस के दिए हुए द्रव्यमान का दाब उसके आयतन के प्रतिलोमानुपाती होता है, यह नियम किसका है? तो यह नियम जो हो जाएगा ध्यान रखिएगा आप लोग ऑप्शन बी को, बॉयल का नियम हो जाएगा, ऑप्शन बी होगा इक्यावन का सही जवाब, ठीक है। आगे देखिए बावन नंबर प्रश्न है, fill in the blanks with appropriate word आपसे पूछा गया है यहाँ पर, each day the price of gold we dash on the market. बताइए बावन का सही जवाब क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए को ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आपका जो अप्रोप्रिएट वर्ड आएगा बिल्कुल सही है ऑप्शन ए वाला, ठीक है। आगे देखिए तिरपन नंबर प्रश्न है, dash a education needs to include reading, writing, math and variety of other subject. बताइए क्या होगा तिरपन नंबर प्रश्न का सही जवाब? तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी फंडामेंटल हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए चौवन नंबर प्रश्न है, संसद की कार्यवाही सूची में प्रथम समय होती है। तो प्रथम समय की बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग ऑप्शन बी को प्रश्नकाल का होता है, ठीक है। आगे देखिए पचपन नंबर प्रश्न है, एक समकोण त्रिभुज में कोण दो सेंटीमीटर लंब से है और लंब आधार से दो सेंटीमीटर है, तो लंबाई ज्ञात करने के लिए आपसे बोला गया है। तो देखिए इस प्रश्न को बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एगो समकोण त्रिभुज बनाइएगा, आधार बनाइएगा, मान लीजिएगा x, आधार से लंब x plus दो सेंटीमीटर बना है और लंब से कर्ण जो होता है दो सेंटीमीटर, तो x plus दो प्लस दो। अब आप इसे पाइथागोरस प्रमेय पर निकालिएगा तो x का मान आ जाएगा छः, बिल्कुल आपके ऑप्शन ए में दिया गया है पचपन नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। छप्पन नंबर जो प्रश्न है देखिए यहाँ पर, यदि ऋणों का ब्याज की रकम रुपया जीरो दो पॉइंट फोर फाइव करोड़ है तो जेटा इंटरएक्टिव सर्विसेज की विज्ञापन करो और संशोधन एवं विकास पर खर्च किए गए कुल रकम कितनी है। तो देखिए यह इकोनॉमिक्स के प्रश्न है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी को 4.2 करोड़ रुपया हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए संतानवे नंबर संतावन नंबर प्रश्न है, भारतीय सिविल सेवा आईसीएस में चुने गए पहले भारतीय का नाम क्या था? तो पहले भारतीय का नाम था, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि Satyendra Nath Tagore, option number C में आपके संतावन नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। और ध्यान रखिएगा अठारह में इन्होंने इस परीक्षा को क्लियर किया था, इनकी सफलता प्राप्त की थी, ठीक है। चलिए आगे देखिए अंठावन नंबर प्रश्न है, काराधान के अधिनियमों का प्रवर्तक था। तो देखिए इस अधिनियम के जो प्रवर्तक थे, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, इंपॉर्टेंट प्रश्न है इकोनॉमिक्स से, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा, यानी कि अंठावन का सही जवाब एडम स्मिथ, ठीक है। आगे देखिए उनसठ नंबर प्रश्न है, सिंधु और ब्रह्मपुत्र नदियां उदाहरण है। तो सिंधु और ब्रह्मपुत्र नदी की बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा आप लोग, हिमालय के पूर्ववर्ती नदी का उदाहरण है, यानी कि पूर्ववर्ती अपवा अपवाद की। ऑप्शन नंबर ए आपके उनसठ का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। साठ नंबर प्रश्न है, राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? तो पहला भारतीय शासक हो जाएगा Firoz Shah Tughlaq, option number B को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए अगला प्रश्न है, सूची एक में मंदिर दिया गया है, उससे संबंधित शहर दिया गया है, ठीक है, और आपसे आंसर पूछा गया है क्या होगा। ध्यान रखिएगा कैलाश मंदिर की अगर मैं बात करूं, ठीक है, कैलाश मंदिर की बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा यह कहाँ है, तो ऑप्शन नंबर यानी कि चार को ध्यान रखिएगा कांचीपुरम में, ठीक है। वही बात किया जाए यानी कि लिंगराज मंदिर का तो भुवनेश्वर में है, यानी कि बी का मेल एक से हो जाएगा, ठीक है। सी देखिएगा कंदारिया महादेव मंदिर, तो खजू यानी कि कंदारिया महादेव मंदिर जो है ध्यान रखिएगा, यानी कि इसका मेल दो से हो जाएगा, यानी कि खजुराहो। और दिलवाड़ा का जैन मंदिर माउंट आबू पर स्थित है। तो ध्यान रखिएगा ए का चार, बी का एक, सी का दो और डी का तीन। ऑप्शन नंबर बी आपके इकसठ नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे देखिए बासठ नंबर प्रश्न है, विषुवत वर्ष के दो काल जब दिन और रात बराबर होते हैं।
डेट आपसे पूछा गया है तो 21 मार्च 23 सितंबर ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए आपके बासठ नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है, तो मोस्ले का जो आधुनिक आवर्त सारणी है परमाणु क्रमांक पर आधारित है। ऑप्शन सी आपके तिरसठ नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा, ध्यान रखिएगा। चौसठ नंबर प्रश्न है, किस वर्ष में सर्वप्रथम यूरी गारिन ने अंतरिक्ष की यात्रा की थी? तो यूरी गारिन ने जो अंतरिक्ष की यात्रा की थी, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, 1961 में किया था। ऑप्शन सी में इकसठ दिया गया है, 1961, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पैंसठ नंबर प्रश्न है, भारत में डाक टिकट किसके शासनकाल में चालू, चालू किया गया? तो डाक टिकट का बात किया जाए तो लॉर्ड डलहौजी का नाम ध्यान रखिएगा, यानी कि डलहौजी ने इसे शुरू किया था, ध्यान रखिएगा। जो आपके ऑप्शन नंबर देख लीजिए, यहाँ पर ऑप्शन सी में दिया गया है डलहौजी। क्लियर। आगे देखिए छियासठ नंबर प्रश्न है, मंत्री परिषद से पद त्याग करने के लिए मंत्री अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करता है? तो मंत्री जो अपना त्यागपत्र को संबोधित करता है, ध्यान रखिएगा राष्ट्रपति को करते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपके छियासठ का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए सड़सठ नंबर प्रश्न है, ट्रांसलेट यानी कि ट्रांसलेट करने के लिए आपको दिया गया है, हिंदी दे दिया गया है, आपको इंग्लिश में बताना है कि इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए हमें अपने माता पिता की आज्ञा माननी चाहिए, तो ध्यान रखिएगा we must obey our parent. ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपके सड़सठ का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, देखिए प्लीज सिट डाउन का पैसिव वॉइस आपसे पूछा गया है, तो इसका पैसिव वॉइस जो हो जाएगा, ध्यान रखिएगा आप लोग ऑप्शन सी को ध्यान रखिएगा। ठीक है, यानी कि you are requested to sit down. ठीक है, चलिए आगे देखिए अगला प्रश्न है उनहत्तर नंबर, लोकसभा का कार्यकाल आपसे पूछा गया है। तो लोकसभा का कार्यकाल जब आपसे पूछा गया है तो आपात की घोषणा के दौरान एक बार में एक वर्ष तक के लिए बढ़ाया जा सकता है। ऑप्शन सी आपके उनहत्तर का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, सत्तर नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? देखिए एक होता है अकर्मक क्रिया, एक होता है सकर्मक क्रिया। ठीक है, तो अकर्मक क्रिया अगर देखा जाए तो ज्योति रोती है क्या है, अकर्मक क्रिया का उदाहरण है। ऑप्शन सी में दिया गया है सत्तर का बिल्कुल सही जवाब। ठीक है, इकहत्तर नंबर प्रश्न है, पेड़ से पत्ता गिरा, यह पेड़ से यानी कि पेड़ से में कारक है। देखिए पेड़ से जब भी पत्ता गिरे ध्यान रखिएगा अलगाव का बोध होता है, और जहां अलगाव होता है वहां पर ध्यान रखिएगा आप सभी लोग अपादान कारक होता है। ऑप्शन नंबर सी आपके बहत्तर नंबर, जब पानी को जीरो डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो इसका आयतन क्या होता है? देखिए पहले घटता है फिर बढ़ता है, तो ऑप्शन डी में आपको देखिए दिया गया है पहले घटता है और तब बढ़ता है। ठीक है, चलिए आगे देखिए तिहत्तर नंबर प्रश्न है, प्रकाश तरंगों के वायु में वायु से कांच में जाने पर जो चर प्रभावित होता है वह क्या है? देखिए कांच से जैसे जाएगा यानी कि वायु से कांच में जाएगा तो तरंगदैर्ध्य और वेग प्रभावित हो जाएगा, बदल जाएगा। ऑप्शन डी आपके तिहत्तर का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चौहत्तर नंबर प्रश्न है, प्रच्छन्न बेरोजगारी का सामान्य अर्थ होता है कि, तो प्रच्छन्न बेरोजगारी का सामान्य अर्थ होता है श्रमिक की सीमांत उत्पादकता क्या है, शून्य है। ऑप्शन सी आप ध्यान रखिएगा, चौहत्तर का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है पचहत्तर नंबर, निम्नलिखित में से किसने क्रांतिकारी गतिविधियों के लिए इंग्लैंड में इंडियन होम रूल सोसाइटी बनाई थी? तो देखिए इसने जो बनाया था ना, श्यामजी कृष्ण वर्मा का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, जो आपके ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, छिहत्तर नंबर प्रश्न है, शिकारी देवी अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो शिकारी देवी का अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा यह हिमाचल प्रदेश में है। कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश। छिहत्तर का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्लियर। अगर आपसे दूधवा पूछ ले तो ध्यान रखिएगा उत्तर प्रदेश, मानस पूछे तो असम, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। सतहत्तर नंबर प्रश्न है, क्रेब्स चक्र में निम्नलिखित में से किसका संश्लेषण होता है? तो पायरुविक अम्ल का होता है। ऑप्शन नंबर बी आपके बिल्कुल सतहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए अगला प्रश्न है, यानी कि सूची एक और सूची दो, एक तरफ संगठन है या आंदोलन है और एक तरफ उससे संबंधित व्यक्तियों का नाम दिया गया, ठीक है। और जब आप इसके लिए ऑप्शन देखिएगा तो देख लीजिए आप सभी लोग ऑप्शन को भी, ऑप्शन भी आपके सामने है, कूट के माध्यम से आपको आंसर बताना है। तो आइए हम लोग इसका मेल पहले करते हैं। तो ध्यान रखिएगा सूची एक और सूची दो को जैसे आप मेल कीजिएगा तो ध्यान रखिएगा अखिल भारतीय हरिजन संघ से संबंधित हो जाएंगे महात्मा गांधी और अखिल भारतीय दलित वर्ग संघ से भीमराव अंबेडकर, ठीक है। यानी कि ए का मेल दो से और बी का चार से। सत्य शोधक समाज ऑप्शन यानी कि मेल देखिएगा सूची दो का एक ज्योतिबा फूले, आत्मसम्मान आंदोलन रामास्वामी अयंगर अय्यर, ठीक है। मिला लीजिए ए का आपका दो और बी का एक, ठीक है। वही सी का हो जाएगा एक से और डी का हो जाएगा आपके तीन से। तो जब आप ऑप्शन को देखिएगा तो यहाँ पर ऑप्शन में देखिएगा जो कूट में दिया गया है, ठीक है, कूट में जो आपका आंसर दिया गया है ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका यानी कि बी दिया गया है। क्या दिया गया है? बी आप लोग देख लीजिए, सॉरी बी नहीं ए देख लीजिए, ए का दो, बी का चार, सी का एक, डी का तीन, ठीक है। ऑप्शन ए हो जाएगा आपके अठहत्तर नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। उनासी नंबर प्रश्न है, लोकहित मुकदमे की संकल्पना प्रारंभ हुआ था, यानी कि किस देश में प्रारंभ हुआ था? तो ध्यान रखिएगा यूनाइटेड स्टेट में हुआ था। ऑप्शन सी आपके उनासी का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अस्सी नंबर प्रश्न है, संभाजी के बाद मराठा शासन को निम्नलिखित में से किसने सरल और कारगर बनाया? बताइए किसने बनाया था इसे? तो ध्यान रखिएगा बालाजी विश्वनाथ ने बनाया था। ऑप्शन नंबर बी आपके अस्सी का बिल्कुल सही जवाब होगा, ठीक है। इक्यासी नंबर प्रश्न है, चूज the synonym आपसे पूछा गया है, एडमोनिस का पूछा गया है, बताइए इसका साइनोनियम क्या हो जाएगा। तो साइनोनियम की अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इक्यासी का बिल्कुल सही जवाब, ठीक है। आगे देखिए आप लोग बेरासी नंबर प्रश्न पूछा है आपसे, rearrange the part of the sentence in correct order. Correct order आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो देखिए बेरासी का जब आप लोग सॉल्व कीजिएगा ना तो पहले आएगा डी, यानी कि डी वाला मेल आएगा, उसके बाद सी वाला ऑर्डर आएगा, उसके बाद बी वाला, उसके बाद ए वाला, जो आपके ऑप्शन ए में दिया गया है। एक बार आप इसको देख लीजिएगा जरूर, ठीक है। चलिए आगे देखिए तिरासी नंबर प्रश्न है, बाघ परियोजना कब प्रारंभ की गई? बाघ परियोजना कब प्रारंभ की गई? तो याद कीजिए 1973 में, जो आपके ऑप्शन नंबर ए में तिरासी नंबर प्रश्न का सही जवाब है, ठीक है। आगे देखिए सीसा युक्त पेट्रोल में निम्नलिखित में से क्या उपस्थित होता है? तो सीसा युक्त पेट्रोल में जो उपस्थित होता है यानी कि tetra ethyl lead, option number D आपके चौरासी नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब होगा, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे देखिए पंचायती राज को लागू करने वाला भारत का प्रथम प्रांत कौन है? तो अठारह सौ उनसठ आप ध्यान रखिएगा राजस्थान का नागौर जिला, ठीक है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा पचासी नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। आगे देखिए छियासी नंबर प्रश्न है, एमनेस्टी इंटरनेशनल ने शांति पुरस्कार कब जीता था? तो शांति का जो पुरस्कार जीता था ध्यान रखिएगा 1977 में, जो आपके ऑप्शन नंबर बी में छियासी का बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। सतासी नंबर प्रश्न देखिए, चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया। तो मंगोलों ने जो भारत पर आक्रमण किया था ध्यान रखिएगा आप सभी लोग इल्तुतमिश के शासनकाल में किया था, ठीक है। इल्तुतमिश जो आपके ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है सतासी का बिल्कुल सही जवाब। अठासी नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है? तो अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण हो जाएगा अरावली, जो आपके राजस्थान में है, ठीक है, और प्राचीनतम पर्वतमाला भी है, इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। नवासी नंबर प्रश्न है, सोडियम क्लोराइड में क्या होता है? तो सोडियम क्लोराइड क्या है? एक धातु NaCl। बताइए धातु और अधातु के बीच इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी जो होता है, ध्यान रखिएगा इसके द्वारा जो आपका बंध बनेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर यानी कि नवासी के लिए जो आपका सही जवाब हो जाएगा विद्युत संयोजी बंध बनेगा, ऑप्शन बी को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। नब्बे नंबर प्रश्न है, कांगो प्रजातांत्रिक गणराज्य गणतंत्र का प्रारंभ, प्रारंभिक नाम आपसे पूछा गया है। कांगो का प्रारंभिक नाम पूछा गया है, ध्यान रखिएगा जायरे, जायरे ऑप्शन डी में दिया गया है, बिल्कुल आपके नब्बे नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। इक्यानवे नंबर प्रश्न है, देश के निम्नलिखित प्रमुख नदियों एवं उनके उद्गम स्थानों के सही जोड़े को बनाइए, ठीक है। देखिए सूची वन में नदी है, सूची दो में क्या है, उद्गम स्थल है, ठीक है। और आपको मेल करना है, पहले ही प्रश्न में आपको बता दिया गया है, ध्यान रखिएगा सतलज का जो मेल हो जाएगा, ठीक है, सतलज का मेल हो जाएगा राकस यानी कि राकस ताल से, ठीक है, झेलम का शेषनाग से, ठीक है, कावेरी का ब्रह्मगिरी और नर्मदा का अमरकंटक, यानी कि डी का दो मात्र एक ही ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन ए आपके बिल्कुल सही मेल हो जाएगा इस प्रश्न के लिए, ठीक है।
अगला देखिए, मानचित्र पर सागर की लवणता को दर्शाया जाता है। तो मानचित्र पर सागर की लवणता को अगर देखा जाए तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि बानवे नंबर प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा, आइसोहेलाइन के द्वारा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, प्रायिकता से संबंधित आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है प्रश्न, एक बार देख लीजिएगा रूल कैसे बनाया जाता है। डिस्कशन देने लगूंगा मैथ का तो काफ़ी लॉन्ग वीडियो हो जाएगा, इसलिए डिस्कशन हम आपको pdf फॉर्मेट में दे देते हैं। ध्यान रखिएगा बानवे का सही जवाब दो बट्टा पाँच आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अगला प्रश्न भी फलन से संबंधित है, ये प्रश्न थोड़ा सा टॉप दे दिया गया है आपके लिए, ठीक है। ध्यान रखिएगा चौरानवे का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ए का मान तीन और बी का दो आ जाएगा, क्लियर। आगे देखिए आप सभी लोग, पंचानवे नंबर प्रश्न है, पूर्ति अपनी मांग स्वयं निर्धारित कर लेगी, यह युक्ति किसका है, यह कथन किसका है आपसे पूछा गया है। तो यह जो कथन हो जाएगा ध्यान रखिएगा पंचानवे नंबर प्रश्न के लिए ऑप्शन बी को ध्यान रखिएगा जेबीसी का, ठीक है। आगे देखिए, सूर्योदय का देश के नाम से किसे जाना जाता है? तो सूर्योदय का जो देश है ध्यान रखिएगा नॉर्वे को जाना जाता है, ठीक है। संतानवे नंबर प्रश्न है, शिवाजी का अंतिम सैन्य अभियान कौन सा था? तो अंतिम जो सैन्य अभियान था आप सभी लोग ध्यान रखिएगा यानी कि कर्नाटक का अभियान था, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अंठानवे नंबर जो प्रश्न आपसे पूछा गया है इस सेट में, निम्न में से किसमें विटामिन की मात्रा सर्वाधिक होती है? तो विटामिन की मात्रा जो सर्वाधिक होती है, विटामिन सी की मात्रा जो सर्वाधिक होती है, आंवला नहीं दिया गया है तो यानी कि संतरा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आपके अंठानवे नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। निन्यानवे नंबर प्रश्न है, स्वर्ण कमल पुरस्कार का संबंध किससे है? तो इस पुरस्कार का संबंध हो जाएगा आपके ध्यान रखिएगा फिल्म से, ठीक है। और प्रैक्टिस सेट नंबर सत्रह का जो लास्ट प्रश्न है हंड्रेड नंबर, समय से कौन सा विशेषण बनेगा? तो समय से जो विशेषण बनेगा ध्यान रखिएगा सामयिक बनेगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो आज के इस प्रैक्टिस सेट नंबर जो हम लोगों का सत्रह सा, ठीक है, हंड्रेड प्रश्न हम लोगों का कंप्लीट हो गया। आप सभी अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, ठीक है, कि आपका प्रैक्टिस सेट नंबर सत्रह में कितना मार्क्स गया है, आपका मार्क्स बढ़ा है या कम हुआ है, ठीक है। चैनल पर नए हैं आप चाहते हैं सिलेक्टेड प्रश्नों का जो Gyan Bindu जी एस एकेडमी रोशन आनंद सर का जो बिहार पुलिस के लिए पैड बैच जो ऑफलाइन क्लास में प्रैक्टिस सेट करवाया जाता है फ्री ऑफ कॉस्ट को सॉल्व करना, तो ध्यान रखिएगा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं जरूर आप लोग सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा, ठीक है। और जो भी स्टूडेंट अभी तक सेशन को लाइक और शेयर नहीं किए हैं प्लीज़ आप सभी लोग लाइक जरूर कर दीजिए सेशन को, ठीक है। चलिए तो आज के सेशन को यहीं पर समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।